राधे राधे फ्रेंट्स, आप सभी का हमारे चैनल सोनीज मसाला किचन में बहुत-बहुत स्वागत है तो चिली बनाना सुरू करते हैं, हमने इसके लिए लिया है ये लगभग 50-60 अद्रक है जिसे हम पानी में डाल कर अच्छे से वाश कर लेंगे अद्रक को हम बहुत अच्छे से दोन साफ करना है क्योंकि इसमें मिट्टी ओधर अलगी रहती हाला कि हम इसे छीलना ही है उसके बाद हम इसे छील लेंगे लेकिन फिर भी एक बार हम इसे बहुत ये अच्छी तरीके से दो-तीन पानी से अच्छे से साफ कर लेते हैं कि हमने अधरक को धोलिया है अब हमें इसे छील लेंगे तो देखिए हमने अधरक को अच्छे से छील लिया है यह देखिए हम इसे एक मिक्षी के जार में डाल देंगे इसके बाद हमने लगभग पचास ग्राम करीब यह लाल मिर्ची ली है यह लाल मिर्च हमारी का अच्छी मिर्च जो घर में रखी रहती है जो हरी मिर्च लेके आते हैं वही पग जाती है यह वही लाल मिर्च है यह लगभग पचास ग्राम है यह भी हम इसमें मिला देंगे हम इसमें एक चम्मच के तरीब नमक मिलाएंगे और यह आधा चम्मच हमने कस्मीरी लाल मिर्च ली है यह भी से मिक्स करेंगे इसमें हमने कच्छी मिर्च मिलाई है सिर्फ हमने यह कस्मीरी मिर्च इसमें कलर के लिए मिलाई है अब हम इसे दरदारा पीस लेंगे आप चाहें तो इसे खलवट्टे में भी कूट सकते हैं कूटी हुई चैटनी बहुत अच्छी लगती है लेकिन हम इसे मिक्सी में पीसेंगे और हमें इसमें पीशते समय पानी का बिल्कुल साहरा नहीं लेना है यह देखिए हमारी चाटनी पिसकर तयार है हमारी चाटनी पिसकर तयार हो चुकी है अब हम इसे एक बलतन में निकाल लेते हैं कि अब हमने यह दो निभू लिए हैं यह हम बीच से काटके इसका रस में निचोड़ेंगे यदि आपके पास लेमन स्क्वीजर हो तो आप उसकी प्रहता से इसमें निभू का रस निकाल सकते हैं कि और नहीं तो आप इस प्रकार हाथों से भी निचोड़ सकते हैं ध्यान यह रखेगे कि हमको इनके बीच जो है निकाल लेने हैं कि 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 हमने सारे निभू कर रस इसमें मिला दिया है और अब हम इसको अच्याचे से इसमने में से कर देंगे इस चेट्नि को आपको कफी लंबे समय तक चलाना है तो आप इसमें ज्यादा निव डाले डाले यह हमारी चेट्नी निवू के रश से भीगिवी रहे तो यह काफी लंबे समय तक चल जाती है और यदि आपको दो-चार दिन यूज करना है तो आप इस प्रकार भी इसको यूज कर सकते हैं यह खराब नहीं होगी आप इसे किसी भी कांच की बर्नी में या चिनी मिट्टी के जार में भर कर रख दें इस बिल्कुल खराब नहीं होगी यह देखिए तो हमारी चटनी बनकर तयार है कितनी स्वादिष्ट दिख रही है यह आप इसे पराठे के साथ पुड़ी के साथ यह किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं यदि आप तिखी चटनी ठानी के स्वाप्टी है तो एक बार इस चटनी को जरूर ट्राइ कीजिए करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें कि हमारे अगले वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सकें तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में तब तक लिए राधे राधे